Good morning all of you. RBS degree college Meja Khas के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सभी छात्रों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। छात्रों, आज जो है B.Sc Ag 4th semester के अंतर्गत जो आपका न्यू सब्जेक्ट जो है हम अध्ययन करवा रहे हैं छात्रों, जो है उसकी जो है चौथी या पांचवी टॉपिक हम लेकर आए हुए हैं, जो हमारे जो है B.Sc Ag 4th semester के लिए छात्रों के लिए जो है हम अध्ययन करवा रहे हैं छात्रों। ठीक है, जो आपका सब्जेक्ट है जो है वो introductory agrometeorology and climate change के अंतर्गत जो आपका टॉपिक है जो है वो एटमॉस्फेयर वेदर्स वेरिएबल जो है, मतलब इसका अर्थ ये हुआ कि वायुमंडलीय मौसम परिवर्तनशील क्या है और किस तरीके जो है हमें हमारा वायुमंडल जो है हमारे खेत और किसानों को और हमें कैसे प्रभावित करता है, आज उसी के विषय में जो है हम आपको अध्ययन करवाएंगे छात्रों। ठीक है, आइए स्क्रीन पर चलते हैं। मौसम जो है, मौसम एक ऐसी प्रक्रिया है छात्रों जो है कि जो कि आपके वायुमंडल में जो स्थितियां बनती हैं उसी के अनुसार जो है आपका मौसम जो है प्रभावित करता है, या तो आपके खेती या किसानों को या हमें या जीव जंतु को जो है वो वायुमंडल की स्थिति के अकॉर्डिंग ही जो है आपको मौसम के स्थितियों के अनुसार ही जो है आपको ये पता चलेगा कि हमारे वायुमंडल की क्या स्थिति है और उस स्थिति पे हमारे मौसम का क्या स्थिति रहेगा, वो आपको केवल मेट्रोलॉजी सब्जेक्ट के अंतर्गत ही जो है छात्रों जो है आपको ये डेटा मिलेगा जो है। ठीक है, तो मौसम जो हमारा है, मौसम किसी स्थान की अल्पकालीन वायुमंडलीय दशाओं, वायुमंडलीय दशाओं, वृष्टि, आर्द्रता, वायुदाब, पवन, तापमान, मेघ का द्योतक है, जो कि आपके मौसम के द्वारा इन सब चीज़ों की उत्पत्ति होती है। जैसे वृष्टि आर्द्रता मतलब अतिवृष्टि जो वर्षा होती है, आर्द्रता जो है जो घने कोहरे होते हैं, वायुदाब जो है जब आपके अच्छा खासा तेजी से हवा चलता है, फिर आपका पवन हवा जानते ही हैं, तापमान आपका जो है आपके मौसम के अकॉर्डिंग जो है आपका कितना तापमान है उस समय जो है वो आपको जो है मौसम के अनुसार ही आपको पता चलेगा। फिर उसके बाद मेघ है, आपके बादलों की क्या स्थिति है वो भी मौसम के अनुसार ही आपको पता चलेगा छात्रों जो है। ठीक है, फिर उसके बाद जो है इसी प्रकार मौसम की यह विशेषता है कि यह कभी भी स्थिर न रहकर निरंतर परिवर्तनशील एवं गतिशील रहता है, जो आपका मौसम है।
मतलब इसका अर्थ ये है छात्रों जो है कि जो आपका मौसम ये हमेशा जो है परिवर्तनशील रहता है और गतिशील रहता है। तभी हमें पता चलता है कि हमारे वायुमंडल में जो है किस तरीके परिवर्तन हो रहा है और हमारे मौसम में किस तरीके जो है हमारे सामने ये सारी चीज़ें जो है दर्शाया जा रहा है जो है, ठीक है, वो आपके मौसम के द्वारा ही जो है आपको पता चल सकता है। फिर उसके बाद आता है कि तूफान का मौसम आप किस तरीके जो है आपको पता चलता है कि आज तूफान आने वाला है। तो इसको हम आपको बतला रहे हैं कि प्रायः हम मौसम, ऋतु व जलवायु को एक ही समझ लेते हैं, किंतु तीनों में पर्याप्त जो है अंतर है छात्रों जो है। अगर हम मौसम की बात करते हैं तो मौसम जो है एक तरीके से परिवर्तनशील है, गतिशील है, और ऋतु हमारा जो है ये ऋतु एक ऐसा जो है आ, सीजन बोला जाता है कि जो कि छः छः महीनों और तीन तीन महीनों की जो है ऋतु पाई जाती है। और क्या कहते हैं आपका जलवायु, जलवायु भी जो है कई आ, क्या कहते हैं सब डिवीजन में पाया जाता है। तो इस वजह से इन तीनों जो है शब्दों का अलग-अलग अर्थ होता है और अलग-अलग इसका जो है प्रभाव है, वो भी हमारे पृथ्वी पे जो है, ठीक है। फिर उसके बाद ये वायुमंडल के द्वारा जो है जब हमारा क्या कहते हैं पृथ्वी पर दबाव बने या पृथ्वी पर कोई भी चीज़ें वायुमंडल के थ्रू अगर गिर रही हैं जो है, तो वो हमारे जो है मौसम के परिवर्तनशील और गतिशीलता पर ही निर्भर हो सकती हैं छात्रों, ठीक है। फिर उसके बाद मौसम जहां भी अल्पकालीन पर्यावरण गत, गतिविधियों का द्योतक है, वहीं ऋतुआं अपेक्षाकृत अधिक समय पर तीन से चार माह में होने वाले पर्यावरणीय गतिविधियों का बोध कराती है। मतलब इसका अर्थ यह है कि जो हमारा मौसम है जो है वो एक तरीके से जो है अल्पकालीन पर्यावरण में गतिविधियों का द्योतक के तरीके जो है अपना परिवर्तन करता रहता है। फिर उसके बाद जो है जो ऋतुएं होती हैं अपेक्षाकृत जो है समय के अनुसार जो है दो से चार बार में परिवर्तन और गतिशील रहते हैं। फिर ये पर्यावरणीय गतिविधियों के जो है बोध को कराते रहते हैं कि हमारे उस समय ऋतुओं में क्या परिवर्तन हो रहे हैं और किन किन महीनों में ये हो रहा है। फिर उसके बाद परितंत्र के अनुसार छह ऋतुएं पाई जाती हैं। मौसम का पूर्वानुमान मानव जीवन की नियमित गतिविधियों को सुचारू रूप से चलाने एवं भविष्य की योजनाओं को जो है बनाने के लिए मौसम का पूर्वानुमान होना अति आवश्यक होता है छात्रों। अगर आपको मौसम के पूर्वानुमान की जानकारी नहीं है जो है, तो आप जो है मौसम का पूर्वानुमान नहीं लगा सकते हैं कि हमारे मानव जीवन में ये किस तरीके जो है गतिविधियाँ करते हैं, आगामी भविष्य में क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ें आपको जो है मेट्रोलॉजी का पूर्वानुमान होना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आपको पूर्व अनुमान की जानकारी नहीं है छात्रों जो है, तो ये आप मान लीजिए जो है कि आप मौसम का पूर्वानुमान आप नहीं लगा सकते हैं कि होने वाला क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद मौसम को आमतौर पर तापमान, ठीक है, फिर आर्द्रता, फिर उसके बाद वायुदाब, हवा की गति और दिशा और बादलों और वर्षा के पैटर्न के रूप में नापा जाता है। इन कारकों को एक साथ जोड़कर हम मौसम का पूर्वानुमान लगा सकते हैं। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि हमारा अगर मौसम का पूर्वानुमान की जानकारी है तो आप जो है इन गतिविधियों के द्वारा, इन शब्दों के द्वारा जो है आप मौसम का डेटा जो है निकालकर पूर्वानुमान और भविष्य का अनुमान जो है आप लगाकर जो है आप जो है क्या कहते हैं उस चीज़ को प्रदर्शित कर सकते हैं, बता सकते हैं जो है कि हमारा आने वाले समय में हमारे मौसम की क्या स्थिति रहेगी और क्या गतिशीलता रहेगी, ठीक है। फिर उसके बाद जो मौसम के तत्व हैं, मौसम परिवर्तन होने के विभिन्न तत्व जैसे वायु दाब आपका हो गया, तापमान हो गया, आर्द्रता हो गया, धूल कण हो गया, उच्चावाच हो गया एवं वायु प्रवाह की गति और दिशा आज पर जो है आप मौसम के तत्वों के द्वारा जो है आप मौसम के विषय में अच्छी जानकारी आप जो है पूर्वानुमान या हो या भविष्य का जो है पूर्वानुमान हो, आप उसे अच्छे तरीके से बता सकते हैं। क्योंकि अगर आप मौसम के इन तथ्यों की अगर आपको जानकारी नहीं है तो आप मौसम के जो है अच्छे तरीके से आप जो है भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं कि कल क्या होने वाला है, ठीक है। फिर उसके बाद तापमान आपका आता है, टेम्परेचर जो है, वायुमंडल का तापमान मौसम एवं जलवायु का एक महत्वपूर्ण तत्व है। <clears throat> वास्तव में ताप या उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिससे पदार्थ गर्म होते हैं, जबकि तापमान इस गर्मी का माप को कहा जाता है।
पृथ्वी पर पहुंचने वाली सौर ऊष्मा सूर्यताप से है। सूर्य से धरातल पर आने वाले ऊष्मा पृथ्वी के तापमान अर्थात मौसम को जो है प्रभावित करती है, जो कि आपके तापमान के द्वारा हमारे वायुमंडल में किस तरीके का जो है ठंडक और गर्मी रहेगी, ये आपको जो है मौसम के वायुमंडल के अनुसार ही जो है आपको पता चल सकता है। ठीक है, फिर उसके बाद वायुदाब, धरातल या सागर तल पर क्षेत्रफल की प्रति इकाई के ऊपर स्थित वायुमंडलीय आवरण के पड़ने वाले भार को हम वायुदाब कहते हैं। प्रत्यक्ष रूप से मौसम एवं जलवायु का प्रधान कारक नहीं है, किंतु अप्रत्यक्ष रूप से हवाओं का नियंत्रण करके वर्षा और तापमान का जो है प्रभावित कर सकती है। मतलब कहने का अर्थ यह है कि वायुदाब के द्वारा जो है अगर हम धरातल और सागर के किनारों पर अगर जाएंगे तो वहाँ पे आपको जो है इन सारी चीज़ों का, मौसम और जलवायु का जो प्रधान कारक है, ये सारी चीज़ें आपको प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष आपको देखने के लिए मिलेंगी छात्रों जो है। ठीक है, फिर उसके बाद आर्द्रता आपका आता है। वायुमंडल में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा आर्द्रता कहलाती है। मतलब इसका अर्थ ये है कि अगर वायुमंडल के द्वारा जो है जितना ही वातावरण में जो है आपके आर्द्रता बनेगी, आपका जल वाष्प उतना ही जो है आपके आवरण को घेरेगा, जो बाद में समुद्रों से होकर जो है वो फिर आके जो है एक बारिश के बूंदों के रूप में गिरती हैं, जिससे आप लोग कहते हैं कि बारिश हो रही है। तो इन सब चीज़ों को जो है हमारा वायुमंडल जो है एक तरीके से प्रभावित होता है। संपूर्ण वायुमंडल में औसतन रूप से टू प्रतिशत आर्द्रता पाई जाती है। आर्द्रता का 50 प्रतिशत भाग वायुमंडल के निचले परिवर्तन मंडल में 2000 मीटर तक जो है ये आर्द्रता हमारा पाया जाता है, जहां पे वायुमंडल से जो है नीचे की ओर जितने भी क्षोभ मंडल के बीच की दूरी होती है उसमें आपके आर्द्रता जो है पाई जाएगी छात्रों। ठीक है, फिर उसके बाद पवन की दिशा, पवन की दिशा किस तरीके हमारा प्रभावित करता है वायुमंडल को। मौसम वेधशालाओं में पवन की 16 दशाएं प्रमाणित मानी जाती हैं। इन दशाओं का निर्धारण अधिसूचक को उत्तर दिशा में रखकर जीरो अंश सेल्सियस से 22.30 अंश के अंतराल पर विभाजित करके किया गया है। पवन जिस दिशा से आती है उसे पवन की दिशा कहते हैं। पवन की गति आपको धरातल के लगभग समानांतर प्रभावित होने वाली वायु को पवन कहते हैं। यह मौसम का ऐसा तत्व है जो तापमान और एवं वर्षा आदि अनेक तत्वों पर प्रभावकारी नियंत्रण रखता है।
फिर उसके बाद बादल आपका आता है, जो कि आपके मौसम के परिवर्तन को वायुमंडल के द्वारा जो है क्या परिवर्तन होता है, वो वो सारे जो आ, क्या कहते हैं सिम्टम आते हैं, वो हम सारे सिस्टम सिम्टम आपको बता रहे हैं छात्रों जो है। बादल जो है, बादल या मेघ जलवाष्प धूल कण के वे द्रवीभूत सूक्ष्म कण होते हैं जो पृथ्वी सतह से विभिन्न ऊंचाइयों पर वायुमंडल में तैरते रहते हैं। मतलब कहने का अर्थ यह है कि बादल जो है वायुमंडल में अपने मेघ जलवाष्प को जो है, धूल कणों को जो है, ध्रुवीभूत के सूक्ष्म कणों को लेकर वायुमंडल के ऊपर जो है तैरते रहते हैं। जब उन्हें थोड़ी सी स्थिति के विषय में पता चला, जहाँ पे दबाव कम हुआ वहाँ पे बारिश होना स्टार्ट होता जा, मतलब कहने का अर्थ शुरू हो जाती है बारिश जो है। वायुमंडल में विद्यमान आर्द्रता के संघनन से इन सूक्ष्म जलकणों व हिम कणों का निर्माण होता रहता है। फिर उसके बाद मौसम का प्रकार आपका आता है छात्रों जो है, पृथ्वी पर हम निम्नलिखित प्रकार के मौसम का अनुभव करते हैं, जैसे धूप वाला। धूप एक आवश्यक मौसम संबंधी घटक है जो प्रत्यक्ष रूप से धरातल पर मौसम को प्रभावित करता है। धूप के द्वारा जो है मौसम सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। किसी क्षेत्र का तापमान सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति से निर्धारित होता है, जबकि सूर्य का प्रकाश वायुमंडल में उपस्थित बादलों, धूल कणों, जलवाष्प तथा उच्चावाच द्वारा प्रभावित होता है। मतलब कहने का अर्थ यह है कि धूप के द्वारा जो है हमारा मौसम या वायुमंडल प्रभावित होता रहता है। फिर उसके बाद मेगा आच्छादित जो है, मेगा आच्छादित मौसम वह मौसम है जब वायुमंडल में अधिक मात्रा में बादलों की उपस्थिति के कारण सूर्य का प्रकाश सीधे पृथ्वी तक नहीं आ पाता है अथवा कम मात्रा में आता है, उसे मेगा आच्छादित बोला जाता है। वर्षा का मौसम जो है, वर्षा का मौसम तब होता है जब वायुमंडल में बादलों में उपस्थित जल वाष्प संघनित होकर जल की बूंदों के रूप में धरातल पर गिरती हैं। जब बादल पानी की बूंदों से बहुत घने होते हैं तो हिम हिमाच्छद जो से मतलब कहने का अर्थ ये हमारा हुआ छात्र जो है कि जो वर्षा का मौसम होता है ये एक तरीके से जो है आपके मौसम या बादलों में जितने ही जलवाष्प संघनित होके या सूक्ष्म धूल कणों के रूप में संघनित होते हैं और समुद्री सागरों से जो है जो वाष्प होके बादलों में इकट्ठा होता है उसे मेघादूत के द्वारा जो है एक जगह से दूसरे स्थान पर ये जाते रहते हैं, वो भी पवन वेग के द्वारा जो है, तो जहाँ पे वायुदाब कम होता है वहाँ पे जो है ये बारिश होना स्टार्ट हो जाता है, जो कि वर्षा का मौसम में जो प्रभाव पड़ता है वो हमने आपको बताया जो है।
फिर उसके बाद हिमाच्छद जो है, बर्फीला तूफान एक प्रकार की मौसमी घटना है जिसमें बर्फीली वर्षा होती है। <clears throat> जब तापमान शून्य से नीचे चला जाता है तो बर्फीली तूफान आता है और बर्फ का वर्षा होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे आप लोग कहते हैं कि अभी आ, क्या कहते हैं फरवरी के मौसम में जो है बारिश हुई थी तो उस समय जो है बर्फ गिरे हुए थे, ओले पड़े हुए थे। तो इस वजह से जो है ये स्थिति जब आती है तो वहाँ पे जो है बारिश के साथ जो है बर्फ भी जो है पड़ना और गिरना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, फिर मौसम को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं वो हम आपको बतला रहे हैं कि मौसम को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक होते हैं जो मौसमों के तत्वों को दैनिक परिवर्तित करके मौसम के बदलाव में सहायता होते हैं। फिर उसके बाद सौर की दूरी जो है, सौर ऊर्जा जिसे आप कितनी दूरी पर सूर्य का प्रकाश सौर करता है, फैलता है, वो हम बता रहे हैं। सौर दूरी का सीधा संबंध तापमान से होता है, इसीलिए सौर दूरी मौसम को नियंत्रित करने वाले कारकों में से एक है। सौर दूरी अपनी भ्रमण कक्ष के दौरान पृथ्वी से अपनी दूरी बदलती रहती है, जिसके परिणाम स्वरूप निकटतम और सबसे दूर दोनों स्थानों के बीच में तापमान जो है चार अंश फ़ारेनहाइट तक का अंतर होता है जो सौर दूरी में होता है। फिर उसके बाद अक्षांशीय स्थान जो है <clears throat> मौसम अक्षांशीय स्थान के अनुसार परिवर्तित होता है। उदाहरण के लिए भूमध्य रेखा के पास मौसम में ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं होता है, क्योंकि उस अक्षांश पर लगभग समान मात्रा में यानी हर दिन लगभग 12 घंटे धूप जो है मिलती है। जैसे जैसे आप भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिणी की ओर बढ़ते हैं वहाँ पे आपको गर्मी और सर्दी दोनों का तापमान धीरे धीरे कम हो जाता है। मतलब अगर एक तरीके से देखा जाए छात्रों जो है कि अगर आप महाराष्ट्र में जो है पूना का क्षेत्र अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे गर्मी के दिनों में जो है आ, बहुत ही हल्की जो है गर्मी रहेगी और बहुत ही हल्की जो है ठंडक रहेगी। तो वहाँ का जो तापमान है एक समानांतर तापमान है, वैसे ही गर्मी को दिनों में भी रहेगा और वैसे ही ठंडी के दिनों में भी रहेगा। ये चीज़ें महाराष्ट्र के एक पूना जो है एक जगह है जहाँ पे ये चीज़ें आपको स्थित देखने को छात्र जो है मिलेगी। ठीक है, फिर उसके बाद हवा का दबाव जो है, सौर विकिरण पृथ्वी को गर्म करता है लेकिन यह असमान रूप से होता है। हवा के गर्म और ठंडे जेबे जिन्हें वातग्रह कहा जाता है कि बीच वायु दाब में परिवर्तन से वायु दाब में परिवर्तन हो रहा है तो वायुमंडल का कम परिवर्तित होता है, जिसके परिणाम स्वरूप मौसम का परिवर्तन कम होता है। अगर हवा का दबाव कम है तो ये आप मान लीजिए छात्रों जो है कि वहाँ पे मौसम का परिवर्तन बहुत ही कम होगा। ठीक है, फिर उसके बाद जल की उपस्थित, जल की उपस्थित मौसम को परिवर्तित करने में अहम भूमिका निभाती है। आसपास के जल निकायों से वाष्पीकरण से वातावरण में नमी बढ़ जाती है। मौसम बदलने के कारण किसी भी क्षेत्र का मौसम में परिवर्तन विभिन्न कारकों द्वारा होता है। मौसम को प्रभावित करने वाले एक तत्व क्षोभ मंडल, जो सबसे निचली तह है हमारे वायुमंडल का, जिसमें सभी लोग सरवाइव करते हैं, जैसे हवाई जहाज, जो भी प्लेन्स विलेन्स जो भी उड़ती हैं वो हमारे क्षोभ मंडल के अकॉर्डिंग ही उसी सतह पे उड़ती हैं। वायुमंडल का सबसे निचला क्षेत्र जो पृथ्वी की सतह से ध्रुवों पर 6 से 8 किलोमीटर या 4 से 5 मील और भूमध्य रेखा पर लगभग 17 किलोमीटर 11 मील तक फैला हुआ है। मौसम काफ़ी हद तक क्षोभ मंडल तक ही सीमित है, क्योंकि यहीं पर लगभग सभी बादल आते हैं और वर्षा होती है। क्षोभमंडल और उससे ऊपर के ऊंचे क्षेत्रों में होने वाले घटनाएं जैसे कि जेट स्ट्रीम और ऊपरी हवा के लहरें समुद्र स्थल की वायुमंडलीय दबाव पैटर्न अथाकथित ऊंचाई और चढ़ाव को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित करती हैं, बल्कि अक्षांश में समय समय पर मध्य में होने वाले घटनाओं में परिवर्तित जिम्मेदारी लेते रहते हैं, जो कि ये हमारे वायुमंडल में जो परिवर्तन होता है और वो किस तरीके हमारे क्षोभ मंडल को प्रभावित करता है वो हम आपको बतला रहे हैं। असामान्य रूप से बसंत ऋतु में भारी वर्षा होना और उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे ई एन सो एस ओ की घटना संयुक्त राज्य अमेरिका के अधिकांश हिस्सों में सर्दियों के तापमान के औसत में काफ़ी ऊपर से होने जुड़ी थी। सामान्यतः दुनिया के विभिन्न हिस्सों में मौसम की परिवर्तनशीलता व्यापक रूप से भिन्न होती है। यह पश्चिमी हवाओं के मध्य अक्षांश बेल्ट में सबसे अधिक स्पष्ट होता है। मतलब कहने का अर्थ यह है छात्रों जो है कि बसंत ऋतु में जब हवा का दबाव कम होता है तो उस ऋतु में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। तो मतलब इसका अर्थ यही हुआ छात्र जो है कि हमारा वायुमंडली जब मौसम परिवर्तन होता है तो वो वहाँ पे कई जो है शब्दों के अकॉर्डिंग होता है, जैसे आपका तापमान हो गया, आर्द्रता हो गया, मेघ हो गया, ठीक है, और इन सब चीज़ों और आपका वायुदाब हो गया। ये डिपेंड करता है या इस बिंदुओं पर कि ये जिस तरीके वायुमंडल में परिवर्तन लेंगे मौसम में परिवर्तन उसी हिसाब से होगा और हमें आगे भविष्य में जो है आगे अगले दिन में हमें क्या मौसम की स्थिति रहेगी ये आपके पूर्वानुमान के द्वारा ही आपको पता चल सकता है। ठीक है छात्रों, यहाँ पे ये टॉपिक आपका समाप्त होता है। अगली टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। सभी छात्रों को धन्यवाद।